प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
25 मार्च शनिवार। पहला पाठ नबी ईसायास का ग्रंथ अध्याय 7 वचन संख्याएँ 10 से 14 तक। प्रभु ने आखाज से कहा, चाहे अधोलोक की गहराई से हो, चाहे आकाश की ऊंचाई से, अपने प्रभु ईश्वर से अपने लिए एक चिन्ह मांगो। आखाज ने उत्तर दिया, जी नहीं, मैं प्रभु की परीक्षा नहीं लूंगा। इस पर उसने कहा, हे दाऊद के वंश, मेरी बात सुनो। क्या मनुष्यों को तंग करना तुम्हारे लिए पर्याप्त नहीं है, जो तुम ईश्वर के धैर्य की भी परीक्षा लेना चाहते हो? प्रभु स्वयं तुम्हें एक चिन्ह देगा, और वह यह है, एक कुंवारी गर्भवती है, वह एक पुत्र को प्रसव करेगी और वह उसका नाम इम्मानुएल रखेगी, जिसका अर्थ है प्रभु हमारे साथ है। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 1 वाक्य संख्या 26 से लेकर 38 तक। छठे महीने स्वर्गदूत गाब्रिएल ईश्वर की ओर से गलीलिया के नाजरेत नामक नगर में एक कुंवारी के पास भेजा गया, जिसकी मंगनी दाऊद के घराने के यूसुफ नामक पुरुष से हुई थी और उस कुंवारी का नाम था मरियम। स्वर्गदूत ने उसके यहाँ अंदर आकर उससे कहा, प्रणाम, प्रभु की कृपा पात्री, प्रभु आपके साथ है। वह इन शब्दों से घबरा गई और मन में सोचती रही कि इस प्रणाम का क्या अभिप्राय है। तब स्वर्गदूत ने उससे कहा, मरियम, डरिए नहीं, आपको ईश्वर की कृपा प्राप्त है।
देखिए, आप गर्भवती होंगी, पुत्र प्रसव करेंगी और उसका नाम ईसा रखेंगी। वे महान होंगे और सर्वोच्च प्रभु के पुत्र कहलाएँगे। प्रभु ईश्वर उन्हें उनके पिता दाऊद का सिंहासन प्रदान करेगा। वे याकूब के घराने पर सदा सर्वदा राज्य करेंगे और उसके राज्य का अंत नहीं होगा। पर मरियम ने स्वर्गदूत से कहा, यह कैसा हो सकता है? मेरा तो पुरुष से संसर्ग नहीं है। स्वर्गदूत ने उत्तर दिया, पवित्र आत्मा आप पर उतरेगा और सर्वोच्च प्रभु की शक्ति की छाया आप पर पड़ेगी। इसलिए जो आपसे उत्पन्न होंगे वे पवित्र होंगे और ईश्वर के पुत्र कहलाएँगे। देखिए, बुढ़ापे में आपकी कुटुंबिनी एलिजाबेथ को भी पुत्र होने वाला है। अब उसका जो बांझ कहलाते थे छठा महीना हो रहा है, क्योंकि ईश्वर के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। मरियम ने कहा, देखिए, मैं प्रभु की दासी हूँ, आपका कथन मुझमें पूरा हो जाए। और स्वर्गदूत उसके पास से चला गया। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज माता कलीसिया प्रभु के शरीर धारण के संदेश का पर्व मना रही है। यह पर्व हमें ईश्वर के प्रेम पर गहन रूप से मनन चिंतन करने का एक अवसर देता है। मनुष्यों के लिए ईश्वर के पास निर्धारित योजना है और उसी योजना को हम पूरा करने के लिए इस पृथ्वी पर अपने जीवन को जीते हैं। और जीवन को जीते हुए हम लगातार कोशिश करते हैं कि अपने कर्मों के द्वारा, अपने सोच के द्वारा और अपने संबंधों के द्वारा हम ईश्वरीय योजना को पूरा कर पाएँ। और उसके साथ ही साथ यह पर्व हमें एक अवसर देता है कि हम अपने जीवन में ईश्वर की क्रियाशीलता को अनुभव कर सकें, क्योंकि हम जानते हैं कि ईश्वर हमारे बीच में विद्यमान है। हम वचन में पढ़ेंगे जहां पर भविष्यवाणी की जाएगी कि ईश्वर इम्मानुएल होकर हमारे बीच में निवास करेंगे। और उसी क्रियाशीलता को अनुभव करने के लिए ईश्वर के प्रेम को, ईश्वर के दया को, ईश्वर की कृपा को भरपूर मात्रा में अनुभव करने का एक अवसर होता है।
संभवतः चालीसे का यह पवित्र काल हमारे लिए ईश्वर के उसी प्रेम को, ईश्वर की उसी क्रियाशीलता को एक बार पुनः जानने, पहचानने और उसके लिए अपने आप को समर्पित करने का एक अवसर होता है। आज का पहला पाठ नबी ईसायस के ग्रंथ से लिया गया है। आज के पहले पाठ में हम देखेंगे कि नबी ईसायस एक चिन्ह के बारे में कहते हैं और उस चिन्ह को लेते हुए भविष्यवाणी करते हैं और कहते हैं, प्रभु स्वयं तुम्हें एक चिन्ह देगा और वह यह है, एक कुंवारी गर्भवती है, वह एक पुत्र को प्रसव करेगी और उसका नाम इम्मानुएल रखेंगी। हम देखते हैं कि इसी भविष्यवाणी को संत मत्ती अपने सुसमाचार में लेकर कहते हैं और कहते हैं कि एक कुंवारी गर्भवती होगी और पुत्र को प्रसव करेंगी और उसका नाम इम्मानुएल रखेंगी, जिसका अर्थ है ईश्वर हमारे साथ है। सबसे पहले हम लोग नबी ईसायस की इस भविष्यवाणी का संदर्भ जानने की कोशिश करेंगे। हम देखते हैं कि उस समय राजा आहाज इस्राएली जनता का राजा था और राजा होने के नाते वह उन पर शासन कर रहा था। संभवतः ईश्वर की योजना को लागू करने की कोशिश कर रहा था और इसी के बीच में नबी ईसायस अपने राजा के पास आते हैं और उसे एक चिन्ह मांगने को कहते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि राजा आहाज चिन्ह मांगने से इनकार कर देता है। जब राजा आहाज चिन्ह मांगने से इनकार कर देते हैं तब नबी ईसायस उसे फटकारते हैं। नबी ईसायस राजा आहाज को इसलिए नहीं फटकारते हैं क्योंकि वह विनम्र है, वह नम्र होकर चिन्ह मांगना नहीं चाहता है। नबी ईसायस राजा आहाज को इसलिए फटकारते हैं क्योंकि उसे ईश्वर पर विश्वास नहीं है, उसे ईश्वर पर भरोसा नहीं है और इसी कारण नबी ईसायस राजा आहाज को फटकारते हुए यह भविष्यवाणी करते हैं, उसे चुनौती देते हैं और चुनौती देते हुए उसे अपने जीवन के बारे में मनन चिंतन करने के लिए उसे आग्रह करते हैं। क्योंकि हम जानते हैं कि राजा आहाज के समय में बहुत सारे इस्राएली लोग अपने विश्वास को परित्याग कर दिए थे, क्योंकि राजा आहाज के कार्य ईश्वर द्वारा नियोजित कार्य के विपरीत था और इसलिए वह बताता है कि एक कुंवारी गर्भवती है और वह पुत्र प्रसव करेंगी और उसका नाम इम्मानुएल रखेंगी।
इसका तात्पर्य क्या है कि ईश्वर हमारे बीच में विद्यमान है, वह हमारा चरवाहा है, वह हमारा अगुवाई करेगा। उसे किसी राजा की जरूरत नहीं है जिसके माध्यम से वह अपने लोगों की अगुवाई करेगा। लेकिन यहाँ स्वयं ईश्वर अपने लोगों के बीच में विद्यमान होकर उनकी अगुवाई करेगा, उनका चरवाहा बनेगा, उनका गडेरिया बनेगा। नबी ईसायास अपनी भविष्यवाणी में दूसरी ओर इंगित करता है कि एक कुंवारी के द्वारा ही इस संसार का मसीहा आने वाला है और वह कुंवारी माता मरियम है, जिसके द्वारा ईश्वर अपने आप को हमारे बीच में प्रकट करते हैं। उसी संदेश का पर्व आज हम लोग मना रहे हैं, जिसे आज के सुसमाचार में हम लोग पढ़ते हैं कि किस प्रकार से ईश्वर का स्वर्गदूत माता मरियम के पास में आता है और उसे ईश्वर की योजना के बारे में बताता है और ईश्वर की योजना के लिए कैसे माता मरियम को तैयार करता है और कैसे माता मरियम अपने जीवन को ईश्वर की योजना के लिए समर्पित कर देती है। नबी ईसायास की भविष्यवाणी हमें यह बताता है कि ईश्वर किस प्रकार से अपने लोगों के बीच में कार्य करता है। ईश्वर लगातार अपने लोगों के बीच में क्रियाशील रहते हैं। वे चिन्ह और चमत्कारों के द्वारा अपने आप को प्रकट करते हैं, अपने होने का हमें प्रमाण देते हैं। हम जानते हैं कि किस प्रकार से हमारे आदि मानव पाप किए और पाप के भागी बनते हुए वे लोग ईश्वर की योजना को पूरा करने में असमर्थ हुए। उन्हें ईश्वर की ओर से दंड मिला। जो पाप उन्होंने किया था उसके लिए उन्हें प्रायश्चित करने का मौका मिलता है। हम उत्पत्ति ग्रंथ के अध्याय तीन वाक्य संख्या पंद्रह में पढ़ते हैं, जहां पर वचन कहता है, मैं तेरे और स्त्री के बीच, तेरे वंश और उसके वंश में शत्रुता उत्पन्न करूंगा। वह तेरा सिर कुचल देगा और तू उसकी एड़ी काटेगा। यहाँ पर हम देखते हैं कि किस प्रकार से मनुष्य के जीवन में पाप प्रभावी होता है। पाप के कारण वह ईश्वर के सानिध्य से अपने आप को दूर कर देता है, ईश्वर की कृपा से अपने आप को वंचित कर देता है और उन्हीं के बीच ईश्वर अपनी योजना को हमारे लिए देता है। हम वचन में पढ़ते हैं, वह तेरा सिर कुचल देगा और तू उसकी एड़ी काटेगा।
इन्हीं शब्दों के साथ में ईश्वर अपने आप को मनुष्य के जीवन में समाहित कर लेते हैं, अपने आप को मनुष्य के जीवन से जोड़ देते हैं। हम देखते हैं कि किस प्रकार से एक नारी के आज्ञा भंग के कारण संसार में पाप आता है और उसके द्वारा उत्पन्न सारे लोग उस पाप के भागी बनते हैं। लेकिन बाद में ईश्वर उस पाप को कुचलने के लिए, पाप रूपी सांप को कुचलने के लिए एक और नारी को हमारे बीच में लेकर आते हैं। वह नई हेवा बनकर नए आदम को हमारे बीच में लेकर आती है। वह यीशु मसीह को हमारे बीच में लेकर आती है ताकि हमें मुक्ति प्राप्त हो, ताकि जो पाप का दंश हमारे जीवन में प्रकोप लेकर आता है उसके द्वारा हमें छुटकारा प्राप्त हो। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, यह पर्व हमें विशेष रूप से ईश्वर के प्रेम को अपने व्यक्तिगत जीवन में, अपने सामुदायिक जीवन में, अपने कलीसियाई जीवन में महसूस करने के लिए एक अवसर देता है। हमें चाहिए कि हम लगातार कोशिश करें कि ईश्वर हमारे बीच में किस रूप में विद्यमान है। लगातार ईश्वर को खोजने का, ईश्वर के मार्ग को जानने का हमें प्रयत्न करते रहना है और उसकी आज्ञा को पूर्ण करने के लिए हमें अपने जीवन को समर्पित करना है। वह समर्पण का भाव आज हमें सुसमाचार के माध्यम से मिलता है, जहां पर माता मरियम ईश्वर की योजना के लिए अपने आप को समर्पित करती है और कहती है, तेरा कथन मुझ में पूरा हो जाए। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज जब हम लोग यह पर्व मना रहे हैं और इन पाठों पर मनन चिंतन कर रहे हैं, तो हमारे लिए दो मुख्य बातें हैं। सबसे पहली बात है कि हमें पाप के आगे कभी नहीं झुकना है। पाप वह प्रक्रिया है जहां पर हम लोग अपने आप को ईश्वर से विलग कर देते हैं, ईश्वर से अलग कर देते हैं, क्योंकि ईश्वर हमारे बीच में विद्यमान है। और जब ईश्वर हमारे बीच में विद्यमान है तो हमें डरने की आवश्यकता नहीं है। नबी आहाज की भांति हमें भय खाने की जरूरत नहीं है, बल्कि हमें माता मरियम के समान साहस के साथ ईश्वर की योजना को पूरा करने के लिए समर्पित होने की जरूरत है। और उस समर्पण के लिए जो भी मुसीबत, कठिनाइयाँ और छल प्रपंच जो भी आते हैं, उसे सामना करने के लिए हमें मजबूत बनना चाहिए। दूसरा महत्वपूर्ण बात है आज्ञाकारिता। हम देखते हैं कि माता मरियम एक बार ईश्वर की योजना के लिए अपने आप को समर्पित करती है तो वह जीवन भर समर्पित हो जाती है। जीवन भर अपने जीवन के द्वारा उसी आज्ञा को मानते रहती है, उसी आज्ञा को अपने जीवन में क्रियान्वित करती है।
आज हमें आवश्यकता है प्रार्थना के द्वारा, त्याग के द्वारा, तपस्या के द्वारा ईश्वर के आज्ञा को जानने और पहचानने का। आइए हम प्रभु से बल मांगे कि हम प्रभु के बल से सांसारिक पाप और मोह माया के सामने अपने आप को न झुकने दें और प्रभु की आज्ञा का पालन करते हुए एक अच्छा ख्रिस्तीय जीवन जी सकें और उस ख्रिस्तीय जीवन को जीते हुए हम बहुत सारे लोगों को प्रेरणा दे सकें कि वे लोग भी ईश्वर के लिए अपने आप के जीवन को जी सकें। हे सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं प्रभु आज के सुंदर दिन के लिए प्रभु, तेरे प्रेममय संदेश के लिए प्रभु, जिसका पर्व आज हम लोग मना रहे हैं। यह एक ऐसा संदेश था प्रभु जो हमें आशा से परिपूर्ण कर देता है, विश्वास और भरोसे को जगा देता है। प्रभु, जिस प्रकार से तू हमारे बीच में आकर अपना वास किया और हमें मुक्ति के भागी बनाया, प्रभु हमें बल दे कि उस मुक्ति के कार्य को हम अपने दैनिक जीवन में पूरा कर सकें। जब भी हमारे जीवन में पाप का प्रकोप हो, हमें वो साहस आए प्रभु कि हम तेरे वचन को लेकर और तेरे सामर्थ्य को लेकर उस चुनौती का सामना कर सकें और तेरे आज्ञा को मानते हुए, आज्ञाकारिता का जीवन जीते हुए हम एक अच्छा जीवन जी सकें और हमारे ख्रिस्ती भाई बहनों के बीच में और अन्य लोगों के बीच में एक नमूना प्रस्तुत कर सके। हम ये प्रार्थना करते हैं हमारे प्रभु ख्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।